हेलो दोस्तों, टेक विंग्स बिलाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आपका नदीम खान। आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप घर पे खुद से इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट कर सकते हैं। जी हाँ, बिना बैटरी के। सो दोस्तों, इसको जनरेट करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, बस आपको एक वुडन ब्लॉक चाहिए, दो dc motor चाहिए। तो पहला dc motor में आपको इस तरह से ग्लू लगा देना है। ग्लू लगा करके उस वुडन ब्लॉक पे अच्छे से पेस्ट कर देना है इसको। जी हाँ, देख लीजिएगा कि ज़्यादा हिले नहीं, इसको अच्छे से पेस्ट हो जाए। और दोस्तों, आपको एक नॉब चाहिए जो कि इस मोटर में आधा लगेगा। जी हाँ, पूरा नहीं लगाना है आपको, बस थोड़ा सा आधा लगा दीजिए इसमें। और फिर हम दूसरे dc motor को लेकर के इसमें भी ग्लू लगाएंगे। सो दोस्तों, इसमें देख रहे हैं हम ग्लू लगा रहे हैं। ग्लू लगा करके इसको भी अच्छे से पेस्ट कर देंगे। और इसका जो वो ऊपर निकला हुआ है उसको उस नॉब में आधा डाल देना है, हल्का सा टाइट करके। हाँ तो, तो देखिए ये हो चुका है फिक्स यहाँ पर। और दोस्तों, आपको इसके बाद अब एक वायर चाहिए ग्रीन कलर की, या फिर आप किसी भी कलर की वायर ले सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी। एक एल्यूमिनियम वायर ले लीजिए पतला सा, उसको मोटर के नेगेटिव नेगेटिव और पॉजिटिव पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ दीजिए, जो कि सामने वाले मोटर का नेगेटिव का पॉजिटिव और पॉजिटिव का नेगेटिव होने वाला है। ऐसे हम इसमें भी जोड़ देते हैं सेम तरीके से। देखिए दोस्तों, जैसा कि ये हो चुका है। अब दोस्तों, हमको एक एलईडी बल्ब चाहिए जिसमें आप एक साइड में दो वायर्स जोड़े हुए हैं, उस वायर्स को लेकर के दूसरे वाले dc motor में हमको जोड़नी है। सो दोस्तों, पहले इसको अच्छे से हम फिक्स कर लेते हैं, जैसे कि अच्छे से फिक्स हो जाए। हाँ दोस्तों, देखिए अच्छे से हो जाए थोड़ा इस, हाँ ये हो गया फिक्स। और अब दूसरे वाले को भी हम फिक्स कर लेते हैं यहाँ पर, जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पर फिक्स हो रही है। जी हाँ दोस्तों। सो गाइस, अब हम इसको अच्छे से यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं जिससे कि ये फिक्स हो जाए और यहाँ हिले डुले नहीं और टूटे नहीं। तो यहाँ पर ज़्यादा खूब सारे एडिसिव डाल करके हम इसे यहाँ पर पेस्ट करते हैं। सो दोस्तों, हमको इसको थोड़ा देर तक इसको पकड़ के रखना पड़ेगा जिससे कि यहाँ पर अच्छे से फिक्स हो जाए और यहाँ से हिले नहीं ज़्यादा। सो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने यहाँ पर खूब सारा एडिसिव डाल दिया है और अब इसे हम फिक्स कर रहे हैं। सो दोस्तों, ये अब फिक्स हो चुका है।
अब ये देखने में आपको कैसा लग रहा है? थोड़ा सा अजीब लगता होगा देखने में, मगर अब ये काम बहुत अच्छा करता है दोस्तों। तो गाइस इसके बाद आपको यहाँ पर एक स्ट्रिंग चाहिए, जो कि आपको इस नॉब में लपेट देना है गोल गोल करके। देखिए दोस्तों, हम लपेटने जा रहे हैं इसको, वैसे ही आपको इसमें लपेट देना है दोस्तों। इस हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं हम इसको कर रहे हैं। ये इतना पतला है ना स्ट्रिंग, क्योंकि इसमें हो नहीं रहा है अच्छा से। दोस्तों देखिए चलते हैं, कर रहे हैं हम। चलिए फाइनली हुआ तो। अब इसको हम गोल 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 करके उसी में पूरा इस स्ट्रिंग को लपेट देंगे, जिससे कि वहाँ पर वो पूरे अच्छे से फिक्स हो जाए और ज़्यादा परेशानी ना हो। देखिए दोस्तों जैसा हम की कर रहे हैं यहाँ पर। सो हमारा ये जनरेटर का काम तो हो गया है और अब बस हमें स्ट्रिंग को ज़ोर से यहाँ पर पुल करना है अपने तरफ, जिससे कि ये मोटर्स का नॉब घूमने लगे। और दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर लाइट बल्ब जल गया है, वो भी बिना किसी बैटरी या फिर और इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स के। तो दोस्तों देखिए आप भी अपने घरों में ऐसे ही दो dc motor से फ्री में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं और बिना किसी परेशानी के उसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए दोस्तों ये कितना अच्छा चल रहा है। सो दोस्तों हमारे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और अभी तक अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो मोटर है वो अभी भी घूम रहा है, क्योंकि एक मोटर जो है दूसरा मोटर का अपोजिट में लगा है, इसीलिए यहाँ पर फ्रिक्शन बन रहा है और फ्रिक्शन के कारण ही इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है। आप इसमें अगर ज़्यादा पावर के बैट बल्ब डालेंगे तो फिर वो चलेगा नहीं। आपको इसमें बहुत ही कम पावर की एलईडी लाइट चलानी होगी, क्योंकि आपका मोटर जो है वो बहुत ही छोटा है, जिससे कि बहुत कम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है, वहाँ ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं हो रही है। तो दोस्तों की देख रहे हैं आप जैसा जल चुका है ये पूरा अच्छा से बल्ब, और यहाँ पर ये अभी तक घूम रहा है, ये कुछ देर तक ऐसे ही घूमता रहेगा, उसके बाद फिर जब आप इसको रोकिएगा तो वो बंद हो जाएगा। तो दोस्तों ये सही में हुआ है कि नहीं, आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कि ऐसा पॉसिबल है कि नहीं पॉसिबल है कुछ। और लाइक करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को। जी thank you for.